खले पूल संपदा खले पूल संपदा कला श्रम संपदा उनर से लगल से श्रम से उद्यम से भरी भरी धरा है खर नगर भरा है खले पूल संपदा कला श्रम संपदा रंग बिरंगे जोड के टुकले हमने बनाए पितली के पंखों से कोमल सुन्दर शाल दुशाले समय के साथ जगहों के नाम, पहचान और सीमाएं वदल जाती हैं आबादिया विरानों में तब्दील हो जाती हैं और अतीत के खंडरों पर आलिशान, महल और तिले तामीर हो जाती हैं महाभारत काल के अहिच चत्रा और पंचाल प्रदेश का गुमनाम छोटा सा गाउं रामपुर सत्रवी सदी में अफगानिस्तान से आने वाले रुहिला नवाबों के अधिकार में आकर हिंदुस्तान में पठान हुकूमत की आखरी खुशाल रियासत बन जाता है जब कठेर के सूबेदार नवाब अली महुम्मद खा के बेटे नवाब फैजुला खा ने रुहिल खंड की हुकूमत खत्म होने के बाद सत्रा सो चोहतर में रामपुर आबात किया तो चारो और उचे उचे मीनार, शानदार गुंबद और आलेशान किला, बारादरियां और शाही महल रामपुर की पहचान बन गए कले के दोनों दर्वाजों पर सुभो शाम रोशन चौकी बैठती नकारे और शेहनाई के नकमे फजा में गुजने लगते जब 1856 में अभद पर और 1858 में दिल्ली पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया तो हुनर मंदों और एहले कमाल के बरबाद काफिले रोटी रोजी की तलाश में रामपुर आने लगे नवाबी ने रामपुर ने इनकी सरपरस्ति की नौकरिया भी दी और समान भी रोखेलों का दरबार और हरम अवद और मुगल सब्विता की रंग में रंग गया रोखेलों का अवगानी मिजास और लिबास भी बदल गया बेगमात मुगलिया गरारे और शरारे पहनने लगी शाल दोशाले और ओरनिया ओरने लगी बड़े बड़े कारखाने लगाए गए रामपुर के बने चाकू सरोते और टोपियां सारे हिंदुस्तान में मशूर हो गई रोटी रोजी की कोई समस्या न थी जनता खुश थी लेकिन 1949 में नवाबी शाशन खत्म होने के बाद ही कारखाने बंध होना शुरू हो गए जागिरदारी निजाम खत्म हुआ तो खुशाल महलों के मकीनों के सामने खाने पीने की समस्या खड़ी हो गई परदानशीन औरतों ने घर का खर्च चलाने के लिए पुरानी हस्त कला कारे पैबंध कारी को जिन्दा किया जिसे आज पेचवर कहा जाता है महलों में रहने वाली आओड़ों की इस हुनर बंदी ने बाजार में आते ही रामपूर को एक नई पहचान दी जिसे पैचवर कहा जाता है केवल हिंदुस्तान में ही नहीं विदेशों में भी रामपूर के पैचवर की डिमांड रोज बरोज बढ़ती ही जा रही है अगर पेचवर के इतिहास पर नजर डाली जाए तो मालूम होता है कि हर कला दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक कभी समंदरी रास्तों से, कभी खुश्की के मारगों से, मैदानी और पहाडी रास्तों से गुजरते हुई शास्तों की फौजों के जरिये एक देश से दूसरे देश में पहुँच जाती है तो देशों की कौमें आपस मिलती हैं तो नई कला और नई तहजीब जन्म लेती है पेचवर का इतिहास भी कपड़े के रंग बिरंगे तुकडों की तरहां रंगीन और हसीन है हिंदुस्तान के मुगलिया तहजीबी दोर में इस हुनर को कारे प्रवंदकारी कहा जाता था क्योंकि ये कला इरानियों के जरिये आई थी इसलिए इसका नाम भी फार्सी भाशा में रखा गया जिसका मतलब होता है पेवंद लगाने का काम ये पेवंद कपड़े पर कपड़ा रखकर भी लगाया जाता था कपड़े को काट कर भी जिसे आज कट वर्क के नाम से जाना जाता है और टुकडों को आपस में जोड़ कर भी जिसे पटा-पटी स्टाइल कहा जाता है आम तोर पर पटा-पटी के गरारे आज भी दुल्हन के जोड़े के लिए खास तोर पर बनाए जाते हैं आज इस कला ने व्यवसाइक रूप ले लिया है लेकिन इसका इतिहास भी बड़ा दिल्चस्प है इसा से भी पहले के इरान के इतिहास में लिखा है कि जब इरान के शासक खुसरो परवेज ने युनान पर फत्य हासिल कर ली तो उसने नजूमी से पूछा इस समय मेरी खिसमत का सितारा किस बुर्ज में है उसने कहा बुर्जे होत में यानी मचली की शकल वाले बुर्ज में इस घड़ी को शुभ मांकर उसने मचली और चांड की शकल में रंगीन कप्रा कटवा कर अलम यानी ज़ंडे पर सुई से सिल्वा कर अपने सरदारों को तकसीम कर दिये पैबंदकारी के इतिहास की ये पहली घटना है जिसे पेचवर्क के इतिहास से जोड़ा जा सकता है बाद में फौजी दस्तों की पहचान के लिए अलग-अलग निशान फौजियों की वर्धियों और फौजी दस्तों के जंडों पर बनाए जाने लगे फौजी जरूरत के लिए पैच वर्क का तरीका तुर्क सुल्तानों, मुगल बादशाहों, आवध और दूसरे सूबे के सुवेदारों ने भी अपनाया होगा रामपुर के इतिहास से इसका प्रमाण मिलता है रुहिला सुवेदार नवाब अली मुहमत खा की सेना के बारे में सफर नामा बंगल में आनंद राम मुखलिस ने लिखा है नवाब अली मुहमत खा की फौज का अजब निजाम है फौज के हर दस्ते का अलग-अलग रंगीन निशान है अलम पर अलग-अलग रंगों के कप्रों की पैबंद कारी है जब फौज चलती है तो लगता है जैसे गुलिस्ता चल रहा हूँ बेगम नूर जहा ने मुगल सभिता की सरपरस्ती में बड़ा योगदान दिया है दर्बार और महलों की आराईश के लिए नई नई चीजें इजाद की कपड़े के रंगीन टुकणों को इस सलिके से जोड़कर लिवास बनाए कि पैवंद कारी एक पसंद दीदा कला बन गई और इसका इस्तेबाल बेगमात और शहजादियों के शाही लिवास में किया जाने लगा धीरे धीरे पैच वर्क का लिवास सुवेदारों और जागीरदारों की बेगमात का स्टेटस सिंबल बन गया अवद के शासकों ने इस कला में चार चांद लगा दिये 1856 में अवत की बरबादी के बाद जब लखनों के एहले कमाल रामपुर आए तो दस्तकारी की माहिर औरते भी आएं जिन्हें रोहिला नवाबों ने नवाबजादियों को दस्तकारी की तालीम और तर्बियत के लिए हरम में रख लिया इस बारे में जानकारी दे रही है बिलकीज जहां तब हमने क्या करें क्या करें तो इसके बाद घर में मेंडी का प्यड़ था उसकी पत्ती काटी बड़ी खुदी मतलब कोई नहीं दिवाग में वह उसकी काटी यह शाख ही बनाके और हरी पत्ती एक इदर एक इदर एक इदर एक इदर बड़ सबसे पहले बड़ी फी छोट कि्हा भुद्धेश उर्डाइश मेरे थुभी दरूगा थी। भुष पिए अभ्दरीत थी। अड thick Dial… मेरे दादा जुभी, हमारे नन्यालाि दी याल का लखनो सतार लगता… तो वहां से मुखलाइश इाथी ठी। साल-साल वहर बैठी वह काम जाए झां मिल लिए। बढ़ा होगा अपर पहुना इने अपना बना ऊकर बनावन है यह साथ को करता मान थे मीढू़ से पहन के इस वे अपना बना बना थी ते भींग के पमरे आता है वे मुझे से भी मैंने इनकी कृटते चार बना के दिये दोने ने का मैं बनवा लूँ गी तो पूरे रामपूर मेरे फिर कृटते दोप के नमूने का कृटता मेरे हाथ का बना बहु को सारे रामपूर में Clerक Solid के फिर मेरे पास आ गए मैंने उन से का तो कह लेंगी कि आप पैसे दो लेते नहीं आप उसकी मैंने आखिर में पैसे लेना शुरू कर दिये थे नाम भी और पैसे भी और तारीफें भी तीनोची है अबद के इलाके से आने वाली औरत बड़ी महजब और हुनरबंद थी इनके आने से नवावी हरम का माहौल बदलने लगा पैवंद कारी की हुनरबंदी नवावी महलों से निकल कर जिमेदारों और जागीरदारों में आई और फिर धीरे धीरे आम घरों में भी पहुँच गई बेटियों का जहिज तैयार करने के लिए पैचवर के पटापटी के गरारे, शरारे, रजाईयां बगएरा सब घर पर ही तैयार होते थे परिवार की लड़कियां बुजर्ग औरतों की निगरानी में जहिज तैयार करती थी रामपूर के इतिहास से मालूम होता है कि अवत की औरतों के आने से पहले ही लड़कियों को मदरसे में कशिदाकारी यानि एम्ब्रॉइडी की तालीम भी दी जाती थी जिसका प्रमार 1868 के रामपूर स्टेट गजेटियर से मिलता है उनिस सो रनचास में नवावी दोरे हुकूम खत्म हो गया नवावी शाशनकाल के बड़े बड़े कारखाने बंद हो गए बेरोजगारी बढ़ी जीविगा के साधन सीमित हो गए जिम्धारी भी खत्म हो गए तो पेवंद कारी की कला घरों से निकल कर बाजार में आने लगी पांच जो कोई भी दुगान पर पसम करता था तो वह नमबर तीन के बेल डाल दो नमबर चार के मेरे पास अभी बहुत से डिजाइन है बहुत लोग ले गए जैसे मिसाल के तो पत्ती वर को पैच वर की बात नहीं है ये भी लगना उसे चला पटा पटी चली लोजा चली ये भी मुगलानिया करती थी तो हम करते था हम क्यों नहीं है उसके मुक्तलिफ नमुने हैं हम उसकी पत्तियां बनाते हैं पहले तो रेच मी जाता तर बनती थी जैसा करारे की गोट है रजाईयों की गोट है उसकी गोट है उसकी गोट है उसकी गोट है पत्तियां उसकी ब मुझे निमाग खराब हुआ था, कपड़ा रोज जाड़ू में जाते थे, फेकते थे, फेक देते हैं, इसके कोई काम में लाया जाए, तो फिर मैंने छोटे से जम चाहिए, जाफर छोटे से लिया हूँ, मुझे वह सम्मिट के लाने लगे, पैच वर के साथ साथ जो लोगो तो कड़े काट के, मुझे लिजाइन के, चोकी की चाधर, पलंग पुष्ट, तक्याग लाफ बगर चीज़ें बनाएं, इसको लोगों ने देखा, पसंद किया, यह कैसे बनाते हैं, हला कि कुछ नहीं है, बस दिमाग की बात है, खुदा का शुकर है, मुझे कुछ बाहर से आए हुए रामपूर में रहने वाले लोगों ने, जब पेचवर के लिहाव, रजाई, बैट शीट, मेज पोश वगईरा को देखा, तो उन्हें यह नया काम पसंद आया, परदेशियों के जरिये पेचवर का सामान दूसरे शहरों में जाने लगा, डिमान बढ़ पेचवर का काम घरेलू औरते ही करती हैं, आम तोर पर पेचवर क से बनी चीजें कपड़ा बेचने वाली दुकानों पर मिलती हैं, औरतें दुकानों से सावान घरों पर ले जाती हैं, और बनाने के बाद दुकानों पर पहुँचा देती हैं, और दुकानदार कारीगरों को मामूली उजरत दे देता है या झारकारी से Chestnut मे, एसका में दुझा से की अचोटी लगाए है पारन तो हम एसे स्टीती में हैं के ना तो हम कारीगार कारीगार की हुजरत दे पाते हैं और यह जो की मेंनत होती है जे उसको मिनना चाहिए इसी वज़ा से हम बहुत मद्दी में चले गए हैं और काम यह एक तरीके से डूगड में कागार पे हैं पैच वर्क में अनियक तरह के वर्क हैं कपड़े को भी काट कर उपर से चुपका जाता है कपड़े को सी के अंदर से कटिंग करी जाती है और फिर एक एपलीक वर्क और उसको कपड़े को ओपर सुई की से टाका जाता है यह दूर से देखने में पैंट से लगता है और अकरीब जाओ तो आप में लगता है कि यह अदनी को कला है कपड़े को काट कर फूल पतियां और एनिमन्स वगरा एवरिटिंग हर आइटम बन सकता है कपड़े कटेंग पति वर्क बाजार में आने से पहले घरेलू दस्तकारी थी रामपूर में हर घर में हर ओरत और लड़की इस काम को जानती थी गर्मियों में मर्दों के मलमल के कुर्टों के गिरेबान और गले पर सफेद पतियों से ऐसे सुन्दर गुलकारी की जाती थी कि पतियां भी कप लग जाती हैं, पत्तियां लगाने की हुनर मन्दी इस टेकनीक में होती है कि हर पत्ति का साइज एक जैसा हो और पत्ति को सुई के कितने ठाको से लगाया जाए ताके कपड़ा धुलने के बार भी पत्तियां कपड़े से अलग नहों सावीन नासी मैं पेच वर्क काम 10-12 साल से मैंने कर रहा है लेकिन मैं चाहती हुँ कि इसको जब हिसाप से काम हो रहा है इसको असकी दिए सिला मिलनी रहा है इसका इसकी जरत जितने काम उससे बहुत कम है पार तक्ये के गिलाफ मेस पोश टिकोजी कवर या और चोटे कपड़ों पर फूल पंखड़ियों या जोमेट्रिकल डिजाइन कट वर्क से बनाए जाते हैं इसके लिए गोल आकार के लकड़ी के फ्रेम का इस्तमाल किया जाता है कपड़े को विशेश डिजाइन में काट कर विशेश स्टिच से सुई धागे से भी सी दिया जाता है फिर नीचे के कपड़े को काट कर निकाल दिया जाता है लेकिन अब लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए कढ़ाय की मशीनों से काम लिया जाता है पुरानी हस्तकला नाम मातर को रह गई है और सच तो ये है कि पेचवर्ग की ट्रेडिशनल हस्तकला मार्केट की डिमांड की पूर्ती भी नहीं कर सकती क्योंकि मशीनों दारा तैयार कीवे माल की उजरत हस्तकला की उजरत से काफी कम होती है वक्त के साथ जब कारुबार की टेकनिक बदली तो पेचवर्ग करने वाली ओर्तों ने एक नया तरीका इजाद कर लिया रंग बिरंगे बारी कॉटन के कपड़े अर्थात और कंडी को खुबसूर्थी से काट कर साड़ी शलवार जमपर दुपट्टे और कुर्तों पर पत्यों की आकिर्थी वाले कपड़े से कलात्मक ढग से पेच लगाने लगी जिसे पत्ती वर्क कहा जाता है इस बारे में कहती हैं शिर्मती हसन आगा में बारे में बारे जाथन आगा हुआ है झाल तो मैंने काना मेंजूआ है तो मैंने जमपर के बदामन पे अस्तीन पे गले पे वो चीज बनाई उसमें जोड नहीं पूरा यहां से यहां तक वह है और उसके काटा ऐसा कपड़े को कपड़े पे रखके ऐसा कटिंग की उसकी कि वो अंदर ही अंदर वो सिल जाए और नहीं तो कटे नहीं जोड हो और य पत्ती वर्क काम जब बाजार में आया तो ग्रहकों ने इसे बहुत पसंद किया कुर्टा जमपर और साड़ियों पर पत्ती वर्क का काम खुब बिकने लगा और धीरे धीरे ये कला रामपूर की सीमाओं से बाहर सारे हिंदुस्तान में जाने लगी बड़े बड़े शोरूंग खुल गए डिमांड बड़ी तो पत्ती वर्क की डिजाइनिंग और क्वालिटी भी दिन बादिन बेहतर होने लगी कोई खाने के उपर जो ढखने वाले कपड़े होते हैं उस चकल में ये जैपूर से नवाब खांदान में ये आया पहली बार ये जब देखा गया बाद में नवाब साब को वो इतना पसंद आया कि उन्होंने उन कलाकारों को उन कारीगरों को रामपूर बुला कर ये घड़ाई यहां के कुछ औरतों को सिखवाई पैचवर का काम रामपूर की महिलाएं कपड़े के टुकड़े काटके उसकी फूल पत्निये बनाती है और उसको तुर्पन हाथ से करती है सिर्फ मैलाएं ही ये काम करती है धीरे धीरे ये कारोबार तरक्की करता गया ये जो कला है पैचवर्क की ये डेवलप होती गई और इसकी डिमांड धीरे धीरे बढ़ने लगी लेकिन चुकि कारीगरों की काफी कमी थी एक एक ड्रेस को देने के बाद महीनों महीनों उसका इंजार करना पड़ता था धीरे धीरे फिर करीब 25 साल पहले हमने जब इस रामपुर की कला का ये हाल देखा कि एक साड़ी ये सूर बनने के लिए दिया और चार-चार महीने का टाइम लोग को देते थे पत्ती वर का काम पहले शहर की औरते किया करती थी लेकिन अब ये काम दिहाती औरते भी कर रही है श्रीष गुपता कहते है और बड़े लेविल पे ये काम होने लगा और नाकेबल शहर में बल्कि जो रामपुर के 50 किलो मीटर एराउंड शारोत्रफ के गाउं है उसमें ये महिलाओं को सहम से भी एंजियोज ने उसमें थोड़ी हमारी हैल्प की और आज नाकेबल हिंदुस्तान में बलकि विदेशों में भी काफी डिमांड है इसकला को देख के लोग हैरान होते हैं हमने खुद भी अब से 5-6 साल पहले से एक्सपोर्ट में दिल्ली के जो हमारे बाइंग हाउसेज हैं इसके पेकिंग की, स्टिचिञ वाशिंग की तो इसलिये जो दिल्ली में एक्सपोर्ट हाउसेज है वो हमारे माल फ़रियत के उसको इन्टरनाशनल लेवल कर टच दे देते हैं और वो इसको सप्लाई करते हैं रामपुर में सबसे वड़ी समस्या जो इस कला के खराब होने की है पैचवर के वो यह है कि यहाँ पर कोई डिजाइन सेंटर नहीं है दुकानदार हस्त कला प्रदश्टियों में अपना स्टॉल लगाते हैं उनके साथ कारिगर भी जाते हैं जहां लोग उनकी कारिगरी को भी देखते हैं घरेलू दस्तकारी के प्रोथसाहन के लिए सरकार ने जिला इस्तर पर जिला उद्यो केंदर इस्थापित किये हैं जहां कॉमन फेसिलिटी सेंटर के तहत कारुबार करने वालों को मार्केटिंग और टेक्निकल मश्वरा भी दिया जाता है इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं जला उद्यो केंदर रामपूर के महपरवंदक विरेंदर कुमार और इनके माल का इनके सामान का जो भी तैयार प्रोडक्ट हैं जो रामपूरी पैचवर के सूट और साड़ी हैं उनका उचित मोल्य मिल सके इसमें इनको ट्रेनिंग सेचे महिने की दो दो महिने की विभिन टॉपिकों पर ट्रेनिंग दी जाएंगी बहार से एम पैनल जो वो आके इनको डिजाइनिंग की ट्रेनिंग देंगे और एक कंप्यूटर डिजाइनर पर्मानेंट रहेगा जो यहां पर नए नए डिजाइन डवलमेंट करेगा उसके अनुसारी आटोमेटिंग मसीन लगेगी जो कि एक ही नाप के सब कटिंग करेगी जिससे की कोई भिन मत्ता में कोई कमी नहीं होती हम जो मात खाते हैं वो पैकेजिंग में काते हैं तो ताकि यह सब प्रतिसवर्दा कर सकें और अपने का उचित मोले पास कें CII के थूँ एक G.I. जोग्रेफिकल आइडेंटिफिकेशन का भी प्रोसेस चला है उसके लिए सॉसाइटी रेइस्टर्ड हो गई है यहां के हसिल प्यों को मिला के एक सॉसाइटी बनाई गई है जो की मुरादाबाद में जो रेइस्टर्ड चिट फंड वाले होते हैं इस इस कीम जो जिला उद्योक केंड्रों के माध्यम से हस्ल बीमा योजना। उसमें सामानने स्रेणी के जो हस्लपी हैं उनको 150 रुपे अपना अंजदान देना होता है और जो अनुसुचित जाती जन जाती या BPL स्रेणी के हस्लपी हैं उनको 75 रुपे अंजदान उनके द्व बारत सरकार वहन करती है तो उसमें इनको एक लाग तक पर साल किसी भी जो बीमा कंपनी द्वारा या बारत सरकार द्वारा एंपैनल्ड नर्सिंग हो में वहां एक लाग तक की कैसलेस इलाज की सुईधा इनको मिलती है बिन बिन समय पर हमारे विभाग द्वारा केंप लगा आशा की जा सकती है कि आने वाले दिनों में पेचवर का कारोबार खूब तरक्ती करेगा और कारिगरों की माली हालत भी अच्छी हो जाएगी फले फूल संपदा फले फूल संपदा कला श्रम संपदा उनर से लगल से श्रम से उद्यम से भरी भरी धरा है घर नगर भरा है फले फूल संपदा कला श्रम संपदा फले फूल संपदा कला श्रम संपदा